हेई गाइस वेलकम बैक टो माई चैनल एक्स्प्लोजिव बीस्ट आज मैं लेके आए हूँ एक रिव्यू वीडियो और उसके साथ साथ एक टेस्ट वीडियो तो रिव्यू वीडियो जो है वो होने वाली है इस मसल ब्लेज की होम प्रोटीन टेस्टिंग किट की जो कि मैंने मसल ब्लेज की वेबसाइट से ही और करी है यह मुझे रूपीस की मिली है जिसमें दो टेस्ट यूब्स हैं यानि कि आप अपने घर में पड़े हुए दो ब्रैंड के प्रोटीन टेस्ट कर सकते हैं एक किट से और यह काफी काम की चीज है क्योंकि आज के टाइम पे बहुत अगर इसकी रिव्यू वीडियो आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं यहां उसका आई बटन में लिंक आ रहा होगा डू वाच इट फर्ट यह बहुत ही एक फेमस ब्रैंड है और फेमस होने की वज़ा से ही इसमें डुपलिकेसी बहुत जाता है तो लेट्स चेक हैं तो इसमें एक काइड होगी जो कि आपको फैक नहीं है इसे पड़ के ही करना है टेस्ट और इसके अंदर ऐसी एक टेस्ट्यूब होगी जिसमें हम अपना सैंपल टेस्ट करेंगे और यह एक सॉल्यूशन है जा केमिकल कुछ भी आप कह सकते हैं जिससे रिजल्ट पदा करेंगें कि य मिलास के थे रिंवाले रेले यानिकी हर एक इंटल यह थी मिनिट के बाद देखना है और चौबईश घंटे के भी खोल देंगे सो एसपर दिगाइड इसमें 35 ml जो केमिकल है वह हम इसमें पोर करतेंगे हमारी टेस्ट यूब में राइट लाइट लाइट तो इसको हमने 35 ml पूरा का पूरा पोर कर दिया है इसमें अब इसमें इसमें 35 ml जो हमारा नेक्स टैप है हमें वेब प्रोटीन चाहिए जो भी हम अपने घर पर कंजूम कर रहे हैं आसपर्दी गाइड आपको पूरा एक स्कूप अपना प्रोटीन का लेना है और 200 ml वाटर में मिक्स करना है तो हमारा जो एक स्कूप प्रोटीन का है हमने मिक्स कर लिया है सिफ 10 ml प्रोटीन शेक आपको इस टेस्ट्यूब में डालना है इसकी लिमिट 45 ml की है 35 हमने केमिकल डाला हुए और 10 ml और डालेंगे तो यह पूरा फिल हो जाएगा उपर तक एक्जक्ट 10 ml होना जाहिए एस पर दीगाइड उससे ज्यादा नहीं होना है और उपर कुछ अलग सब्स्टेंस अकठा हो गया है विच इस वे तो इसके एक मिनिट वाले टेस्ट में लिखा है कि रियक्शन इमीडियेडली स्टार्ट सम्पर्सीपिटेट फ्लोट अट बॉटम आप दी सॉलीशन अरे कहना क्या चाहते हो तो इसका फॉर्स टेस्ट में परफॉर्म किया है उसमें यह पास हो चुका है क्योंकि इस काइट में लिखा है कि पहले टेस्ट में एक मिनिट के अंदर अब जैसी ही वे प्रोटीन डालेंगे जो वे है वो ऊपर मिक्स हो जाएगा और नीचे जो है बिल्कुल क्लियर सा ही हो जाएगा और अगर यह दोनों चीजे अलग नहीं होती है तो आपका प्रोटीन नकली है राइट तो चलते हैं स्टेप टू की तरफ नहीं है तो नाव इस टाइम फॉर टेस्ट टू हमें इसे रख वे अल्मोस्ट पांक से साथ मिनिट हो चुके हैं और एस पर टेस्ट टू रियाक्शन वो जो है अब नीचे सेटल डाउन होना शुरू हो गया है और जो मिडल सेक्शन है इसका वो क्लियर होना चालू हो गया यू किन आपको डिफरेंस दिख जाएगा तो यह टेस्ट टू में भी क्लियर हो चुका है विच मीन्स हमारा प्रोटीन असली है फेक नहीं है अब में स्टेप 3 के तरफ बढ़ना है और उसके लिए हमें 18 से 24 गंटे से देने होंगे almost a day तो इसे मैं साइड में नहीं रख दूंगा टेबल बे और एक दिन बाद मैं इसका देखूंगा result क्या आता है I know this is genuine but still for YouTube I will show you the results तो मिलते हैं 24 गंटे के बाद So guys इस test tube को almost 24 गंटे हो चुके हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं इसके नीचे वाले portion में एक sediment कठा हो गया है जो almost 10 ml के around है ठीक है और अब मैं आपको इनकी guide दिखाता हूं तो asper the guide अगर ये जो sediment है या फिर जो precipitation है अगर वो 10 से 11 ml के बीच ह तो हमारे protein का जो count है 75 to 85% है which automatically shows that जो हमारा जो protein है ये बिलकुल genuine protein मिला है हमें और ये मैंने वीडियो के starting में ही कह दिया था कि ये genuine protein है and I hope आपको difference पता चल रहा हो round 1, 2 और 3 के बीच में जाने की जो तीनों टेस्टिम में परफॉर्म किये हैं उसमें आपको difference पता चल रहा होगा so I hope ये protein testing की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी ये एक बहुत genuine product है muscle-based का if you want आप इनकी websites रही order कर सकते हैं directly एक जो साध एक सुस्सी के बीच का पड़ेगा और at least आपको पर चल जाएगा यार जो भी आप protein ले रहे हो वो genuine है या fake है कहीं आपका dealer आपको एक fake protein तो नहीं दे रहा even after spending 5-6,000 rupees I would really recommend this product आप खरीच सकते हैं और जैसा कि आपने तीनों टेस्ट में देखा आपको difference पता लग के होगा for sure तो इसी बात है चैनल को subscribe कर दो, वीडियो को like कर दो और share कर दो कोई भी queries है या feedback है let me know in the comment section below मिलते हैं एक नई वीडियो में with another supplement review तिल देन बाई